अब अर्मींत केजरीवाल मोधी सरकार पर बहुत हमलावर हैं कि वो सम्मिंधान के और संस्थाओं को नश्ट करने पर तुने हैं ताना शाही रविया अपना रहे उन्होंने रामलीला मैदान में आज एक बड़ी रैली करके मोधी सरकार पर प्रधान मंतरी मोधी पर निजी तोर पर भी ब्यक्तिका थमले किये और उसके बाद भारती जनता पार्टी ने पलटवार करते हुए कहा कि केजरिवाल खुद ही आरोपों में घिरे हुए उनकी पूरी की पूरी सरकार भष्टाचार में लिप थे दो दो मंतरी उनके जेल में है इसके बावजूद वो इस तरह की बाते करते हैं मैं आज यह जानने के लिए इस पूरे मसले में दिल्ली की जनता क्या सोचती है कि जरिवाल सही है कि भारती जनता पार्टी सही है मैं इसक्त क्लार्ट प्लेस में चलते फिरते, तुम लोग कहा से आई हूँ? हम तो उसमानपूर से आए हैं, उसमानपूर यह दिली में रहती हो यह क्या करती हो तो अब तो मीश्टटी कर रहे हैं किस क्लास 10 ग्लास ग्वर्मेंट स्कुल पर यह लेवन पर वह सब्सक्राइब कि जब से तुम पड़ रही हो केजिवाल की सरकार आई यह गौर्मेंट स्कुल में कुछ सुधार हुआ कि जूटी परिवार को कभी बिलीव हुआ ही निया के जिवाल पर कुछ बतलाव किया है नहीं कुछ नहीं केमरे लगवाएं वो भी ना के बराबर जश्कोस बच्चे इसको फोड देते हैं कोई रूल नहीं लेकि उन्हें चैंज करवाना चाहे था और फिर बहुत से चीज़ें नहीं ठ पहले से काफी इंप्रूब्मेंट है क्योंकि मैंने गवर्मेंट इसको कुछ अलगी सुना था सिनेरियों बड़ जब मैं गई तो मुझा अच्छा देगा इतना विकार भी नहीं था ठीक था किया है ठीक मैं तो सपोर्ट में हूं कि हाँ ने ठीक किया है क्योंकि काफी ची अधरीया थीक है है और हमारे एयरिया का जैसा है तो मैं बतारूँ मुल्ब्त पोटीचिपरसेंटी परसेंट ने भी परसेंट तुम्हा हिसाब से कौन पार्टी सब्सक्रांगुत है तो कुछ पड़े ही लिखे नहीं है उनको कुछ आता नहीं है पढ़ाई लिखा यह सोच समझ के उता है तजुर्बा है उनको वह चला भी अच्छे रहे हैं हमाई देश को इनने क्या उखार लिया के जिवाल जी ने हमारे क्या कर लिया हमने बहुत अच्छा काम क्या वह तो चपल में रहे देते हैं लेकिन चपल पर उनकी इतने बड़े रही है आठ लघे पढ़ine हरा रहये उनकर मेरे चाहा कर रहे है मेरे साब से ऐस्थ है कर रहे हमारा गां हमारे मंदिर चिंदी है हम ब्लॉंग करते हैं वहां से दोनों आयोद्या की हो भी किछली बार कम गई थी अब भी तो गए थे तिसम्बर में आज़े आज़े अरे मैं तो राह चलते लोगों से बात चीत करते रहता हूँ दो बच्चिया मिल गी थी स्कूल से तूनी से बात करने लगा अब बताई हैं आप कहा रहते हैं मैं है रहा ना अज़ा दिल्ली घुमने आए बारहल कोई बात ने अगर यह अभी मैं यह बात कर रहा हूँ दिल्ली में जो केजरिवाल और बीजेपी में चल रहा है रोज आप देखते हैं ना आरोप प्रत्यारोप उधर सुप्रीम कोट की कॉंस्टिविशन बिंच ने केजरिवाल जी को अधिकार दिया उधर अध्यादेश लिया के छीन लिया अब यह कह रहे हैं कि यह लोक तंत्र का यह समिधान का गलाग होट रहें मोदी जी उधर वो काला तित्तर निले मोर काला तित्तर निले मोर दोनों एक हैं एक दूसरे की नूरा कुष्टी हो रही है दोनों जूट बोलने में एक्सपर्ट हैं मोदी शुरू से लेके 15 लाग दे रहा था वो यह सारे दिल्ली में वाइफाई लगा रहा था किसी टीवी कैमरे लगा रहा से आप दिल्ली की बता दीजिए दोनों लोग मोदी के जीवाल बीजेपी आप बोद यह एक सिक्टे के दो पहलू है उठालों के उपर वाला मोदी होगा नीचे वाला केजरी वालों का एक छोटा एक बड़ा है बस एक छोटा जुटा एक बड़ा जुटा है आप किस में पार्टिया सारी अपनी जगह है लेकिन हम कहते हैं कि इस देश यह देश बड़ी मुश्किल से आजाद हुआ था 200 साल की गुलामी के बाद आजाद हुआ था और इस देश के सविधान बनाने में यह देश ना बहुत विविदिता पुरण है सबसे बहले आप भारत को स सब्सक्राइब के अदों है सांद कर अधु है सब्सक्राइबार और समय दिख है जो देश वह देश है वह इसी खूब्सूरती के साथ रहन की अगर है कोई जाती के नाम पर धरम के नाम पर दंगे कराई जा रही है इस देश का सविधान सबसे बड़ा है इस देश का सविधान बचना चाहिए शुरू से हो रहा है भाई यह देश में यह कब रुकेगा यह दंगा फसाद और यह जब हम रहना ही कठे है यह देश कठा है एक गुलदस्ते में आप यह देखिए आप इसको आगा चली आपके रहें एक सिक्के के दो पहले उमोदी और केजरिवाल है तो आपके हिसाब से जिताया है जिताया ठीक है लेकिन उसके बाद आजमाली है ना दोनों इस दो बार आए दो बार मोदी आया दो बार केजरिवाल आया हो सकता है हमने दोनों को वोट दिया हो हो सकता है लेकिन जब दोनों ने काम नहीं किया तो तीसरा आप विकल्प देखेंगे अब चाहे र परदान मंत्री जो जिसके दादी ने कुर्बानी दियो जिसके फादर ने इस देश के लिए कुर्बानी दियो और वो बंदा जो अभी तक कुछ बना नहीं है एक MFIL की हुई है इंग्लेंड से एकनोमिक्स में पढ़ा लिखा आदमी है और जब बोलने ही नहीं आता है इंगलीश ही नहीं बोलने आती है इंगलीश बोलना मापदंड है जन्देश की जन्ता ने तींसो से जादा सीथ दिये है करता है यह फुर्दी कि नशी को क्या है और जो तो मत बोलो ना आप अपने आपको दिखाए हो कि मेंसे तो बड़ा कोई नौट दस बेटर मुच बेटर हाँ जी चुनाव में तो क्या होता है हाल चुनाव में क्या हाल होगा आप देख लीजिए कभी आने वाला अगले सल इस बार उमीद कुछ अलग है क्या पता लग जाएगा हो तो 24 में सर्प्राइज है वो लगा लो आएंगे मोदी जी जितना इंदुस्तान के लिए काम कर दिना वर्ल्ड के अंदर जो नाम बज़ रहा है वो मोदी जी की देन है आज धारा 370 खतम करने इराम मंदिर बनाना क्या नहीं दिया मोदी जी ने आकंतवाद की नोड़ बंदी करके आक कितने जिसके पास पैसा है वो ले रहे हैं कितने लोग लिए 370 क्या है अरे आप बता रहे हो राहल जी आने वाले सो साल में प्रदान मंद्री नहीं बन सकता है यह लिक्के ले लो प्रदान मंतरी को एक तो राहूल गांदी बदनामी देता और दूसरे यह कुछ खड़े हैं यह दो है दो रहे हैं तो यह जरूरी नहीं आम लोग है सब को 3770 सुनिए मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूं कि देखिए केजरी वाल ने आप मानेंगे कि जब उन्होंने चुनाव लड़ा तब उन्होंने जब उन्होंने आंदोलन किया था तब उन्होंने का मैं कभी राज्जीत में नहीं आऊंगा बच्चों की कसम खाऊंगा गारी नहीं लूँगा बंगला नहीं लूँगा लेकिन जब 50 करोड उनके बंगले पर लगने की बात आती है तो वो लोग जो उस आंदोलन से प्रभावित हो के उनको वोट दिये तो उनको एक धक्ता लगता है जाए वो माने या ना माने उस बात से किनारा कर ले लेकिन ए अधिकार हो तुरंत अध्यादेश लाए जाता है तो इसमें बहुत इसके दोनों पक्षे कई लोग कहते हैं कि नहीं अध्यादेश लाए जाना जरूरी था कई लोग कहते हैं नहीं था बात यह है कि अगर बीजेपी की दिल्ली में सरकार रहती तो अध्यादेश लाए जा सब्सक्राइब मेरे भन का asks दूप्राइब में APP में तरहां की थे तरह क्मरे jadi ह। जादा वाली सख खाल तो विर से ओनो गया पिए फिर फिर जब रहेगी फिर सारी रोटी खाल यह जो जनता है न यह हुआ कि इनको क्या फरक पड़ रहा है वह भाई साब कहें के 378 फिर कहरें वहां जमीन करता हूं कितनी जमीन खरीदली दूसरी दूसरी बात यह कि आप जो कह रहे हो कि अध्यादेश लेगा आती है देखो अध्यादेश बीं समवेधानी के एक यह जा कानूर रहे हैं इंसान जिसके बारे में कहते हैं कि हमने शिक्षा का बहुत बड़ा एक इंसान को हमने बहुत बढ़ा नीजिप शक्रांति कर दी कह रहे हैं अब वो इंसान जेल में बैठा है कितनी बार केजरिवाल जी मिलके आई बताईए सम्वेदानिक बात कर रहे हो आप मिलने जा सकते हो ना हिंदुस्तान के हर बड़े लेडर से जो पोजिशन में बैठा है इन्होंने जाके समर्थन मांग लिया सही गलत की बात तो फिर वो जो राजय सभा में होगा लोक सभा में होगा कानून मन कहाएगा वो भी सम्वेदानिकी होगा वो चाय कोई भी कर रहा हूं ठीक है वो जब अपने एक इन्सान को ऐसे बरगला सकते हैं ऐसे छोड़ सकते हैं उन्होंने छोड़ दिया मनीशिशो अब एक बात बदाव अपने शाथ लगते वे आदमें को छोड़ सकता जंता क्या चीज को सिरफ और सत्ता के अंदर जो उनके पास जो अर्थ राजनीती अर्थपे तो शाषन करना है और आज नीदी क्या है अर्थपे शाषन करने के लिए परतिस परदा ही तो है तो संसाधनों का बटवारा है उस पे अब वह सी के लिए वह लड़ रहे हैं वह आपके लिए नहीं लड़ रहे हैं अब बड़ा ध्यान से सुने कुछ बोलें मैं कुछ अपना बिचार रहे हैं कौन कट्री मांदार इता है इंकमिंग आपको दूसरी जगह लें चलता हूँ मोधी सरकार और बीजेपी पर हमला करने के लिए आम आदमी पाटी और केजरिवाल ने राम लीला मैदान में 10 बजे से महा रैली का आयोजन किया था तो भारती जनता पाटी भी पीछे कहां रहने वाली थी पाली का मार्केट पाली का बजार तो आप जानते ही है और आप देखिए ठीक 10 बजे बीजेपी ने आरविंद केजरिवाल के जो बंगले पर विवाद है उस पूरे बंगले का यहाँ पर मॉडल ही लिया करके रख देखिए गए यानि एक तरफ केजरिवाल भारती जनता पार्टी पर अध्यादेश को ले करके कर रहे थे और दूसी तरफ उन पर यह देखिए उनके जो बंगले का जिसके उपर आरोप है कि इसमें बीजेपी का की 52 करोड उपे लगे यह पूरा बंगले का मॉडल यहां रख दिया लोगों के दर्शनार और लोग इसको देखने के लिए आप ही रहे हैं आप कहां से आएं मैं प्रयाग राज की पावन धरती संगम नगरी से आया हूं क्या देख रहे हैं यह जो देख रहा हूं यह बहुती गडबड सब सिस्टम है केजरिवाल ने जो पैसे को किया है इस तरह से अगर यह बरबाद करते रहेंगे तो आने वाले टाइम जो पब्लिक का पैसा है वह इस तरह से बरबाद होते जा रहा है कि आप सोची नहीं सकते केजरिवाल एक भ्रष्ट नेता है इसको अटा देना चाहिए दिल्ली तो आज देखें महारेली हुई उन प्रधान मंत्री मोधी जी है जो की बहुत ही अच्छा काम कर रहे है और इस तरह के नियता जीरिवाल जी महारेली में क्या बोले मालूम 25 साल से मोधी जी राज कर रहे हैं आठ साल मेरा राज उनका काम मेरा काम दोनों को मिला के देख नहीं इस समय केवल जंता केवल एक ही चीजद मांगती ही विकास विकास पर काम कर रहे इतनी हजारों करोड के टर्णोवर को इस समय मोधी जी ला रहे हैं और इन जैसे नेताओं ने इस तरह से प्रोजेक्ट में पैसे बरबाद कर रखें जिसका कोई तुकी नहीं बनता इसको क्यों बावन करनो सरकार बरबाद कर रही है को दिल्ली के जनता तो उन्हीं को जीता रही है जिन दिल्ली के जनता आज उनको जीता रही है कल जब वो समझे की चीज़ को को कि यह बहुत बड़ा हब है तो अगर दिल्ली की जनता यह चीज़ समझ ले कि दूसरे गाउं छेतर में और बैकवर्ड जैसे आप समय लिए प्रयागराज में इतना बड़ा काम हुआ इतने ब्रिट्स बने इतने पूलों को जोडा गया और भी बहुत सारा विकास हो रहा है लगातार विकास चलता है कहा कि रहने वाले हाँ? कोई दिल्ली काभी है याँ समझे दिल्ली ही रहता हूँ और केजरीवाल जी ने पूरे युवा पीडी को जो है बरवाद करने का काम किया उन्होंने पानी बिजली के नाम पे दारू हंत में देने का काम किया कलम के जगा पे रोजगार के जगा पे उन्होंने दारू हंत में देने का काम किया दिल्ली के अंदर धाई करोड से जादे की अबादी है केजरी बाल जी ने कहा था कि अपने गुरू को ठकने का काम किया अपने गुरू को उन्होंने कहा था मैं बेटा की कसम खाता हूँ, मैं कोई गारी नहीं चाहिए, मुझे कोई बंगला नहीं चाहिए, किसी परकार का कोई सुविधा नहीं चाहिए उन्होंनों तो बेटा का कसम खाया, मा का कसम खाया था कि जहाँ भग्मान राम का मंदीर बन रहा है, वो मंदीर नहीं बनना चाहिए वहाँ स्कूल कॉलेज बनना चाहिए और सबसे पहले दर्शन करने के लिए केजिरिवाल ने स्कूल कॉल अस्पताल में कुछ अच्छा किया कुछ भी नहीं किया है, सिरफ उन्होंने दिल्ली की जनता को ठखने का काम किया है फिर बीजेपी हार क्यों जा रही दिल्ली में बराबर? बीजेपी हार नहीं रही है, बीजेपी का जो बोर्ट परसंटेज है, वो पहले तरह आज भी है सिरफ कॉंग्रेस की बीजेपी का है, नो बिधाय के है, नो है, अभी है हमारा नो है 25 में पूरी उमीद है, भारतिय जन्ता पाटी आएगी, उससे पहले 24 में मान्य परधानमंती नरंद मोधी जी आएगे चलिए आप भी बाचपाई, ये लगाने के पीछे कोई कारण, इस रही मॉडल लगाए है इदम देखे ये नरंदर, जिस तरीके से अरविंद केजरिवाल ने दिल्ली की देश की जन्ता का जहां का पैसा जो ठकने का काम किया इस तरीके देख रहे हैं कि सीज महल बना है और जो है 25 तीस लाग रुपए की आप जो है उसकी टेबल जो है फरेष्ट की टेबल आप बना रहे हो करोड़ों रुपए की आपने करोड़ रुपए की टीवी लगाई आपने जो घर में जो लोग कहते हैं कि मोदी जी भी तो 20,000 सेंट्रल विस्टा पे खर्च कर रहे हैं आप यह करूँगा ना बंगला लुगा मैं अपने बच्चों की किसम खा रहा हूं अच भाईर्विंद केजरिवाल जी भूल रहा है आप अपने बच्चों की किसम खा गए और आप सबसुर्दाय ले रहे हो कुछ आप लोगों से बात करते हैं आप किसी पार्टी के तो नहीं है नहीं में किसी पार्टी का नहीं हूं दिल्ली में रहता हूं एक बाद होता है यह एक केजरी वाला बीजेपी का दिल्ली में जो चलता रहता है वह आप देखते हैं हैं झेलिज करता है यह कौछ बोलते मुछ मालम ही नहीं ही नहीं पड़ता दुरंगें बात करता ही महें पर बात करते हैं यहां सब अपनी बात सब अपने करते हैं जो क्या पता को से उम्मिद करना है यह सरकारी स्कूल से नहीं प्राइवेट स्कूल से क्यों तो आए केजरिवाल जो शिक्षा और अस्पताल की बारे में चर्चा करते कुछ काम किये अच्छा जमीन पे तो नहीं दिखाए देता है कि उन्हों कुछ काम किया है जैसे कि बच्पन में कहांया हुआ कर दे थी हम सुना औरते दें कि हमारे दादा कहते थे हम बहुत मैंनत करके पढ़ाई करने आदे थे आठ 10 कीलो मेटर चलकर यह आते थे आज के तारिक में वह प्रोपागेंडा काम कर रहा है अर्बन वोटर्स के दरब एक तो अर्बन वोटर जब यह सुनता है कि स्कूल हमें बहुत नस्दीक मिल गई स्कूल की विवस्ता बहुत अच्छी होगे तो उससे वह प्रभावित होता जबकि जमीन पर वह बस एक प्रोपागेंड़ा जी आप कहा कि रेने वाली यहीं कहीं चलना के जरिवाल और आप आदमी पार्टी ओ बीजेपी में देखो मैं तो ना आप आदमी की तरफ हूं ना बीजेपी की तरफ अगर आप कहे जाए तो अपीनियन की बात कहे जाए तो तो देयर लॉटस अप पीपल वार डिफ्रेंट तो जैसे कि आप लोगों को देख रहे हैं लोग यहां पर पॉलिटेक्स के बात कर रहे हैं तो वहां पर फॉटोस egoc nutrient कर रहे हैं आपको पता है उसके अगेस्ट में भुड रहे हैं देली में बिजली का जो गरीब लोग जो जितने भी रहते हैं उनके पास फ्लैट्स भी नहीं थे उनके पास आज के टाइम पर बिजली भी आया पानी पे इन फेक्ट हम खुद चोटे चोटे थे तो हम टेंगर के लिए पानी लगे लाइनों में लगते थे तो वह भी उन्हो को ये भी बोलेंगे कि उनमें भी गलतिया है तो हम लोग ना लोग ये नहीं देखते हैं अगर आप गवर्मेंट स्कूल के बात करें वहां पर CCTV कैमरेस भी हैं जो बहुत अच्छी चीज़ है एक्जाम से बहुत अच्छे से नंबर भी लेके आ रहे हैं पड़ भी रहे हैं सर देखें वह आ बोल रहे हैं कि हम लोग बहुत अच्छी चीज़ से मिले है तो हमें हमेस से चीज़ से मिली है मैं इक बावन करूड का बंगला का लगा यहीं सब बोल रहे हैं यह किसी का भी हो वो वेस्टी है ना यह मानते हो तो देखो हुआ अगेली दो कि आप मोदी को देखो या प्या करते हो कि हमें अपने बारे में सुद्धने करें अगर यह पे बैठके फोटो क्लिक कर रहे हो बावन कड़ोर का बंगला बोल रहे तो यह अच्छी चीज यह अपर ना अब मैं आपको दूसरी तरफ ले चलता हूँ तो केजरिवाल और भारतिय जंता पार्टी के बीच ताजा जो हमला हो रहा है आरोप प्रत्यारोप का उसमें दिल्ली की जंता क्या सूसती है कौन सही कौन गलत ये में राह चलते लोगों से क्योंकि आज केजरिवाल ने कुछ भी कोर कसर नहीं छोड़ी एक तो अध्यादेश को समझाने के लिए उन्होंने आज कपिल सिब्बल को अपने मंच पर जगए दी जो कि निर्दली सांसद है राजिस सभा के सपा समर्थित सांसद है उन्होंने अपने मंच पर बुलाया था कि दिल्ली अध्यादेश जो अध्यादेश सरकार लाई है उसको वहाँ आए लोगों को समझाएं आप थोड़ा सा टेप रिवाइंड करें तो जब ये भष्टाचार के खिलाफ आंदोलन चल रहा था तब अर्विंद केजरिवाल की नजर में अगर मनमुहन सरकार का सबसे बड़ा कोई विलिन था तो कपिल सिबल थे लेकिन अब हालात बदले हैं हवा बदली है तो अब कपिल सिबल केजरिवाल के मंच पर बैटे हैं और सारविजनिक तोर पर केजरिवाल उनका इस्तक्बाल कर रहे हैं और उनका अभी नंदन कर रहे हमाएं साथ कुछ और लोग है आपको नाम क्या है हसने नकवी नकवी साथ दिल्ली रहते हैं बाहर रहते हैं यह जो चल रहा है आम आदमी पार्टी और बीजेपी में सब सुनी रहे हैं सब देखी रहे हैं बताने की कोई ज़रत नहीं अब तो हर मिनट लोगों के पास मॉबाइल पर खबरे आई जाती है मैं फॉलो तो नहीं कर रहा है लेकिन आप बता रहे हैं तो इसा कुछ चलता रहता ही है वो चली रहा होगा तो आप बता ही क्या पूछ रहे है क्या है क्या है कौन सभी लगता आपको मुझे केजरेवाल में तो कोई बराइद दिखती नहीं रीजन के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं क्योंकि काफी सारी महिलाओं को जो एक सिरे से बदरपूर से चलती है और पंजाब बाग तक फ्री आप मैंने थोड़ा नोटिस करा है पिछले दिनों बस इसमें उक्यपेंशी जो है 50% के करीब रहती है तो एक बहुत बड़ा एक सौगात कह सकते हैं वह स्पेशली मर्की मिली प्री फानी प्री और तो को यह बहुत अच्छी बात है बस फ्री तो यहीं तो मोदी जी कहते कि रिवडी बाटते हैं रिवडी बाटते हैं इससे इसलेप्मेंट था जैसी रोट्स वगरा का हिसाब होता था फ्लाइवर कितनी तेज बनते थे शीला दिक्षित के टाइम पे वह थोड़ी सी मुझे लगी है कमी आपको महसूस कर सकते हैं थोड़ा वह काम हलका पड़ा यह जो आरूप लगाते हैं कि मोधी सरकार अब लोग अच्छी हुई है क्योंकि मैं पाकिस्तान के कुछ यूट्यूबर्स को देखता हूं जो कि बहुत सारे तारीफ करते हैं मोधी की पर यहां प्रोग्रस तो हो रही है इसमें नो डाउट अब सेंटर में कोई न कोई तो होगा उसकी बुराई होनी ही है लेकिन अगर कॉम्प सब को चांस है लोग तंत्र है सब समर्थक सब भी रोधी तोड़ी नहीं है जी बोलो तुम कुछ बोलेंगे किस मुद्धे पर मुद्धा बता होगी पूछ रहे हैं जब पता नहीं तो पूछ सकते हैं ना के जी रिवाल बीजेपी का जगड़ा तो पूरे जो दिल्ली में हें बाहर देश दुनिया तक लोग जानते दोनों में कितनी तक्रार है सरकार में तो हमेशा ही रा है तक्रार अखिलेश देखें लो इनके पीछे महता बनर जी इनके पिछे मोधी जी के और उनके समई को बहुता कुछ मुद्धी जी संब के पीछे पड़े हुए नहीं जो दिखो किसी शोधिया वाल यह जो है ना हकिकत न बोलू मैं भी आमाद वी पार्टी में था लेकिन आमाद भी पार्टी हमने छोड़ दिया क्यों क्यूंकि उसके पिछ राजनीती था यह जो विकारी बन के आज करोड रोपे कमा के एपनी एपनी ऐसी में एसी तैसी कर रहे है यह जो डिल्ली जो आम आदमी से पुछे गा Éक पुसी भी नॉर्मल आदमी से मिडियल के ना से राम बरोज से चल रहा है जोटाने कमा रहा हो देखो यह ना हकीकत बोलू राजीब सार मैंने दिली में यही का हूँ मैं बीहार का जनम है अब दिली में रहता हूं यही पर रहता हूं और इरादा है कि नहीं उधर जाने का एक बताओ मुझे तो दुर भाग होता है बिहार में जन्म है लेकिन तरक्की आके दिल्ली में करते हैं एक से एक आदमी देख लो तुम्हारे इतना काविल आदमी बिहार चोड़के यहां आएगा तभी तो दिल्ली की तरक्की होगी बि जब इसके टाइम आता है कि मुझे इसके फाइदा है तब उनके पास ले देता है आजी आप चलेंगा बताओ तुम कहां से हो जो कहां से है कहां से यूपीज तंबल बूखे प्यासे लग रहे हो कहां से यही मैं आम लोगों से राय मश्वरा करता रहता हूँ चलते फिरते लोगों से देखा है आपको नियूस को देखा है बनाए इसे ही मैं सवाल पूछता हो लोगों मैं जानना चाहता हूं लोगों के दिमाग में क्या चलता है अभी जो केजरीवाल या मोदी या बीजेपी यह चल रहा है ना कि हमको काम नहीं करने देते हर चीज में अरंगा लगाते है य अगर किसी ने देश का विकास किया है तो उससे मोदी जी ने किया है और योगी जी ने किया है उसके अलावा मैं नहीं समझता किसी और ने विकास इतना किया है इतना इन दोनों लोगों ने मिलके किया है इसलिए मैं कहूंगा कि आप लोग मोदी जी और योगी जी को सबर् सबाइधानी नहीं उदर आम आदमी पर्टी की तरह से बोलना चाहिए तो गलत ऐसे just को समझ में नहीं आया बाकी ठीक है जो करते हैं करें उनका आप भी कुछ बोलना चाहरा है हां सर में यह कह रहा हूं जितने आपको मास्क लगा रहा है जितने भी नेता हैं चाब कोई कोई या नेता के जिवाल सबसे अच्छा बैठ नेता डेली के अंदर जो काम किया ना मैलाओं के लिए सौस्त पे देखो अप इसकूल में देखो हर चीज में काम करें कोई ऐसा नेता नहीं है मुझे जो अभी तक के जिवाल जैसा नेता दिखाओ यह कहरा हूं पदिर गूर्चे वाजन पूखे और जंत निया दिया है है न कि यह चलांगा तो सबस्कार गाएगा यह उस PayPal नहीं होनाशी है अब बंता पच्छी मंगल में जीता है मैं पच्छी मंगल से हूँ ममता पच्छी मंगल वो चला रहा है ना तो यूपी योगी चला रहा ना यूपी को तो दिल्ली भी तो उसको जीता आया है तो दिल्ली में उसको चलना चीए उसको ना माहौल क्या है में बस आज इतना ही देखिए हमारा पेशा है कि हमें काम तो करना ही पड़ता है और रोज करना पड़ता है आज वैसे निउस 24 के हमारे दो साथी गौरा और मनोज एक सड़क दुरगट्टा में दोनों की एक साथ दोनों का निधन हो गया तो बहुत कम उम्र मे एक ही साथ बाइक पर जा रहे थे और दोनों का निधन हो गया हमारी तरफ से और निउस 24 की तरफ से उन दोनों को अब इतनी कम उम्र थी कि मुझे शब्द बोला भी नहीं जा रहा है आज बस जो बच्चों के नीद उड़ाता है दिमाग कमजूर बनाता है जो समाच से मास कर्सूमों के लगातार बढ़ाता जा रहा है दूरी दुनियों से जुड़ना हुआ असान अपनों से बढ़ने लगा फासला स्माट फोन आपके बढ़ना है